Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन जो है इसमें हड़प्पी स्थल दिए गए हैं और सूची सेकंड जो है इसमें ये कहाँ स्थित हैं आपको बताना है। ये हड़प्पी स्थल कहाँ पे स्थित है आपको बताना है। तो मांडा जो है या कहाँ पे स्थित है? मांडा जो है महाराष्ट्र में स्थित है, सॉरी मांडा जो है या जम्मू कश्मीर में है और दैमाबाद जो है या महाराष्ट्र में है, कालीबंगा जो है या राजस्थान में है और राखीगढ़ी जो है हरियाणा में है। तो इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तीन चार एक दो। मांडा जम्मू कश्मीर में स्थित है, दैमाबाद जो है महाराष्ट्र में स्थित है, कालीबंगा जो है राजस्थान में स्थित है एंड राखीगढ़ी जो है हरियाणा में। क्वेश्चन नंबर टू है, उपनिषद पुस्तकें हैं, किस पर आधारित पुस्तकें हैं उपनिषद पुस्तकें? तो ऑप्शन ए है धर्म पर, ऑप्शन बी है योग पर, ऑप्शन सी है विधि पर एंड ऑप्शन टी डी है दर्शन पर। तो उपनिषद जो पुस्तकें हैं किस पर आधारित हैं? तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन डी, दर्शन पर। उपनिषद जो पुस्तकें हैं या दर्शन पर आधारित हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, चोलों की राजधानी थी। ऑप्शन ए है कावेरी पत्तन, ऑप्शन बी है महाबलीपुरम, ऑप्शन सी है कांची एंड ऑप्शन डी है तंजौर। तो जो चोलों की राजधानी थी इसका नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है तंजौर। चोलों की राजधानी जो थी यह तंजौर थी। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन एक युग्म सुमेलित नहीं है? ऐसा कौन सा युग्म है जो गलत है? ऑप्शन ए है दीवान ए मुस्तखराज अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है दीवान ए अमीर कोही मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन सी है दीवान खैरात फिरोज तुगलक एंड ऑप्शन डी है दीवान रियासत बलबन। तो कौन सा युग्म जो है यह सुमेलित नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह ऑप्शन गलत है। दीवाने दीवाने रियासत जो है बलबन से संबंधित नहीं है। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। Question number question number five है, निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया। इसमें पूछा गया है कौन सी यूरोपीय शक्ति है जो यह सबसे पहले आई और कौन सी यूरोपीय शक्ति है जो सबसे बाद में आई। तो सबसे पहले कौन सी आई थी? ये पुर्तगाली, फिर डच आए थे, फ्रांस, फ्रां, फिर अंग्रेज आए थे, फिर फ्रांसीसी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, चार दो एक तीन, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी। इसका क्रम ऑप्शन बी इसका क्रम सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था? ऑप्शन ए है कमल और रोटी, ऑप्शन बी है बाज, ऑप्शन सी है रुमाल एंड ऑप्शन डी है दो तलवारें। तो जो अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक जो था यह क्या था? तो यह था कमल और रोटी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूची सूचियों के नीचे दिए हुए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें सूची वन को सूची टू से मिलाना है कि कौन सी समिति जो है किससे संबंधित है। तो इसका सही आंसर क्या है आप लोग बताइएगा। तो इसका सही आंसर है अभिनव भारत जो है किससे संबंधित है, ये वी डी सावरकर। उसके बाद अनुशील अनुशीलन भारत अनुशीलन समिति जो है अरविंद घोष से संबंधित है। और गदर पार्टी जो है या किससे, लाला हरदयाल से संबंधित है। और स्वराज पार्टी या सी आर दास से। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चार दो एक तीन। ऑप्शन डी इसका सही आंसर चार एक दो तीन। अभिनव भारत जो है या वी डी सावरकर से संबंधित है, अनुशीलन समिति अरविंद घोष से, गदर पार्टी जो है लाला हरदयाल से और स्वराज पार्टी सी आर दास से। ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा आपको। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? ऑप्शन ए है सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, ऑप्शन बी है सी आर दास ने, ऑप्शन सी है आशुतोष मुखर्जी ने एंड ऑप्शन डी है रविन्द्रनाथ टैगोर ने। तो बंगाल का विभाजन अगर आपसे पूछा जाता है तो ये हुआ था 1905 में और इसका नेतृत्व किसने किया था? तो यह किया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। इसे आप लोग याद रखिएगा कि बंगाल के विभाजन का विरोध में हुए हुए जो आंदोलन था इसका नेतृत्व जो था ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी ने, ऑप्शन बी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, ऑप्शन सी है नारायण गुरु ने एंड ऑप्शन डी है विवेकानंद ने। तो अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना यह किसने की थी? तो यह की थी महात्मा गांधी ने। इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की? ऑप्शन ए है 1909 में, ऑप्शन बी है अठारह सौ इकसठ में, ऑप्शन सी है अठारह सौ सड़सठ में एंड ऑप्शन डी है अठारह सौ बानबे में। तो कौन से सन में अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अठारह सौ बानबे में।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए है बोर्नियो, ऑप्शन बी है ग्रीनलैंड, ऑप्शन सी है मेडागास्कर एंड ऑप्शन डी है न्यू गिनी। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ग्रीनलैंड। संसार का जो सबसे बड़ा द्वीप है इसका नाम ग्रीनलैंड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? ऑप्शन ए है हिमालय, ऑप्शन बी है एंडीज, ऑप्शन सी है रॉकीज एंड ऑप्शन डी है आल्प्स। तो विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है एंडीज। एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है यह विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए अथवा सूचियों के नीचे दिए हुए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो इसमें से कौन सी चीज़ जो है या कौन से राज्य से संबंधित है, इसे आप लोग बताइएगा। तो इसका सही आंसर है उकाई जो है यह गुजरात से संबंधित है और पतरातू झारखंड से संबंधित है, पेंच मध्य प्रदेश से संबंधित है और डाभोल महाराष्ट्र से संबंधित है। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि उकाई जो है यह गुजरात से संबंधित है, पतरातू झारखंड से संबंधित है, पेंच मध्य प्रदेश से एंड डा, डाभोल जो है यह महाराष्ट्र से। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दो एक चार तीन, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो कौन सी परियोजना जो है या किस नदी से संबंधित है? भाखड़ा, हीराकुंड, इडुक्की, नागार्जुन सागर ये किस नदी से संबंधित है? तो जो भाखड़ा है या किस नदी से संबंधित है आप लोग बताइए कमेंट करके। तो भाखड़ा जो है यह सतलज नदी पर है और हीराकुंड जो है यह महानदी पर है, इडुक्की जो है यह पेरियार पे है और नागार्जुन सागर जो है कृष्णा नदी पे है। तो इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि हर एग्जाम में ये रिपीट ज़रूर होते हैं। पूछा जाता है कि कौन सी परियोजना कहाँ पे है, कौन सी नदी पे है, जिसमें से ये चारों जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। भाखड़ा पूछा जाता है तो भाखड़ा जो है सतलज नदी पे है, हीराकुंड जो है महानदी पे है, इडुक्की जो है या पेरियार नदी पे है और नागार्जुन सागर जो है या कृष्णा नदी पे है। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इसका सही आंसर है option B, A four B three C two D one. Question number fifteen है, सूची वन को सूची दो से मिलाना है जिसमें दर्रे दिए हुए हैं और दूसरी तरफ राज्य दिए हुए हैं। तो इनमें से कौन सा दर्रा जो है वह कौन से राज्य से संबंधित है, इसे आप लोगों को बताना है। तो बुमला, जेलेप, मोलिंग, सिपकीला ये कौन से दर्रे हैं जो कौन से राज्य से संबंधित हैं? तो जो है बुमला है यह अरुणाचल प्रदेश से ही संबंधित है। जेलपा जो है यह किससे संबंधित है आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो जेलपा जो है यह कौन सा सिक्किम से संबंधित है। मूलिंग जो है यह उत्तराखंड से और सिपकीला जो है हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एक तीन चार दो। बुमला अरुणाचल प्रदेश, जेलपा दर्रा सिक्किम से, मोलिंगाला मोलिंगला दर्रा जो है उत्तराखंड से और सिपकीला दर्रा जो है यह हिमाचल प्रदेश से, जिसमें सिपकीला और बुमला सबसे इम्पोर्टेंट है। ये अधिकतर पूछे जाते हैं एग्जाम में कि सिपकीला दर्रा जो है यह कहाँ पे है, तो यह है हिमाचल प्रदेश में। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, उन्नीस सौ इक्यावन में नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति थी। ऑप्शन ए है उदारीकरण, ऑप्शन बी है निजीकरण, ऑप्शन सी है वैश्वीकरण एंड ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति जो अपनाई गई थी उनमें से कौन सी नीति जो है मुख्य थी? तो उपयुक्त सभी, उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण, ये सारी जो नीतियाँ थी ये सारी इम्पोर्टेंट थी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध निम्नांकित में से किससे है? ऑप्शन ए है बाढ़ को रोकना, ऑप्शन बी है दुग्ध उत्पादन, ऑप्शन सी है असम के उग्रवादियों के विरुद्ध संघर्ष एंड ऑप्शन डी है कर चोरी के खिलाफ छापा। तो ऑपरेशन फ्लड का संबंध आप लोग बताइएगा। तो ये आप लोग बाढ़ को रोकना ये तो रॉन्ग होगा, फ्लड से आप लोग बाढ़ मत लगा दीजिएगा क्योंकि बहुत लोग होंगे तो ऑपरेशन फ्लड को बाढ़ लगा देंगे, लेकिन इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दुग्ध का उत्पादन। ऑपरेशन फ्लड जो है दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, इसे आप लोग याद रखिएगा। इसी से रिलेटेड पूछा जाता है श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो यह कुरियन, कुरियन। और हरित क्रांति पूछा जाता है, हरित क्रांति के जो हैं या M S Swaminathan, M S Swaminathan, M S Swaminathan जो हैं हरित क्रांति से संबंधित हैं और श्वेत क्रांति जो है या कुरियन। क्वेश्चन नंबर एटीन है, भिलाई स्टील संयंत्र एक उपक्रम है, कैसा उपक्रम है यह? ऑप्शन ए है सार्वजनिक, ऑप्शन बी है निजी, ऑप्शन सी है सहकारी एंड ऑप्शन डी है सार्वजनिक निजी संयुक्त। तो भिलाई स्टील संयंत्र एक कैसा उपक्रम है? तो यह एक सार्वजनिक उपक्रम है, इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो है। ऑप्शन ए है शेर, ऑप्शन बी है हाथी, ऑप्शन सी है चीता एंड ऑप्शन डी है कंगारू। तो मेक इन इंडिया कार्यक्रम जो है इसका लोगो क्या है? तो इसका लोगो है शेर, इसे आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो क्या है, तो इसका लोगो जो है शेर है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, आबिद हुसैन समिति का संबंध था। ऑप्शन ए है निर्यात संवर्धन से, ऑप्शन बी है लघु उद्योग से, ऑप्शन सी है कृषि विकास से एंड ऑप्शन डी है ऊर्जा क्षेत्र सुधार से। तो आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे था, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लघु उद्योग। आबिद हुसैन समिति का संबंध लघु उद्योग से था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन ए है तीन वर्ष, ऑप्शन बी है पाँच वर्ष, ऑप्शन सी है दो वर्ष एंड ऑप्शन डी है चार वर्ष। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पाँच वर्ष। ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, वर्ष 2000 में निम्न में से किस राज्य का गठन नहीं हुआ था? ऑप्शन है झारखंड, ऑप्शन बी है उत्तराखंड, ऑप्शन सी है तेलंगाना एंड ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर है guys option C Telangana. Telangana का जो है गठन कब हुआ था? ये 2014 में हुआ था, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? ऑप्शन ए है सुचेता कृपलानी, ऑप्शन बी है पद्मजा नायडू, ऑप्शन सी है तारकेश्वरी सिन्हा एंड ऑप्शन डी है सरोजिनी नायडू। तो किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो यह थी सरोजिनी नायडू। इसका सही आंसर है option D Sarojini Naidu. Question number twenty four है, राष्ट्रपति पद में रिक्त की स्थिति में उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकता है? मान लीजिए अगर राष्ट्रपति उपस्थित नहीं है तो उपराष्ट्रपति जो है कितने समय तक उसका कार्यभार संभाल सकता है? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी छः महीने। छः महीने तक जो है उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभाल सकता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए है संघीयता, ऑप्शन बी है मूलभूत अधिकार, ऑप्शन सी है सत्ता का विभाजन एंड ऑप्शन डी है एकात्मक प्रणाली। तो इसका सही आंसर क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन डी एकात्मक प्रणाली। एकात्मक प्रणाली जो है यह भारत के संविधान की विशेषता नहीं है। बाकी संघीयता, मूल अधिकार, सत्ता का विभाजन, ये सब हमारे संविधान की विशेषता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, ध्वनि निम्नलिखित में से किस माध्यम से तीव्रता से गुजरती है?
ऑप्शन ए है निर्वात से, ऑप्शन बी है ठोस से, ऑप्शन सी है तरल से एंड ऑप्शन डी है गैस से। तो जो है ध्वनि किस माध्यम से बहुत तेज़ी के साथ गुजरती है? तो यह है ठोस। ठोस से जो है ध्वनि सबसे तेज़ी से गुजरती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, इमली में मौजूद अम्ल का नाम बताइए। ऑप्शन ए है लैक्टिक अम्ल, ऑप्शन बी है टार्टरिक अम्ल, ऑप्शन सी है साइट्रिक अम्ल एंड ऑप्शन डी है अमीनो अम्ल। तो इमली जो है इमली में जो मौजूद अम्ल है इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन बी टार्टरिक अम्ल। टार्टरिक अम्ल जो है इमली में मौजूद होता है और लैक्टिक अम्ल क्या होता है? या जब हम बहुत थकावट में जो निकलता है अम्ल उसे लैक्टिक अम्ल कहते हैं। लैक्टिक अम्ल जो है बहुत हम लोग थक जाते हैं तब इसका स्रावण होता है और साइट्रिक अम्ल जो होता है या नींबू नींबू में पाया जाता है, नींबू में। इसे आप लोग याद रखिएगा। इमली में जो मौजूद अम्ल है या टार्टरिक अम्ल है, जब बहुत थकावट में जो अम्ल स्रावित होता है उसे लैक्टिक एसिड कहते हैं और साइट्रिक एसिड जो है नींबू में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, नमक का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन ए है मैग्नीशियम डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी है कैल्शियम क्लोराइड, ऑप्शन सी है sodium sulphate and option D है सोडियम क्लोराइड। तो जो है नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है guys option D N A C L sodium chloride. नमक का रासायनिक नाम जो है इसे सोडियम क्लोराइड कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन को रेटिनॉल भी कहा जाता है? ऑप्शन ए है विटामिन सी को, ऑप्शन बी है विटामिन ए को, ऑप्शन सी है विटामिन के को एंड ऑप्शन डी है विटामिन डी को। तो इसमें से कौन से विटामिन को किस कौन सा विटामिन है जिसे जिसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है? तो इसका सही आंसर है guys option B, vitamin A जो है इसे रेटिनॉल के भी नाम से जाना जाता है। और विटामिन सी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको vitamin C ascorbic acid, ascorbic acid और विटामिन के जो है इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है फ्लिकोनोन, फ्लिकोनोन नोन। और विटामिन डी जो है इसका क्या है रासायनिक नाम? तो इसका नाम है कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल। इसे आप लोग याद रखिएगा। इसको सही आंसर है विटामिन ए जो है इसका रेटिनॉल है और विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन के का है फ्लिकोनोन एंड विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल। क्वेश्चन नंबर थर्टी ये है आज का लास्ट क्वेश्चन। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिएगा।
जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय मिल, मिल पाए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी है, लौंग किससे प्राप्त हुई? ऑप्शन ए है जड़, ऑप्शन बी है तना, ऑप्शन सी है पत्तियाँ एंड ऑप्शन डी है फूल की कली। तो लौंग जो है किससे प्राप्त हुई है? तो यह फूल की कली से प्राप्त हुई। तो, तो आज का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for supporting.